नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने चैनल Sanyasi GK में। दोस्तों, अगर आप भी अपने लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी का आपके घर में सदैव निवास बना रहे तो कमेंट में जय लक्ष्मी माता जल्दी से लिख दें। तो चलिए मेरे साथियों, आपका ज़्यादा समय बर्बाद ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, पूज्य गुरुजी ने अभी अभी अपने एक दिन पहले की कथा में सुबह सुबह स्नान करने के बारे में एक ऐसी बातें बताई हैं जिसे जानकर और सुनकर आप भी चौंक जाओगे। दोस्तों, गुरुजी का कहना है कि अगर आप भी सुबह 8 बजे के बाद किसी भी समय या फिर शाम को स्नान करते हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्ञानवर्धक होने वाला है, इसलिए इस वीडियो को आपको समय रहते जरूर देख लेना चाहिए। साथ ही इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि स्नान कब और कितने समय करना चाहिए, क्योंकि आजकल कई लोग किसी भी टाइम स्नान कर लेते हैं जिससे कि उनके घर में नकारात्मक ऊर्जा आती है और इसी के साथ घर में कई प्रकार की समस्याएं आने लगती हैं। तो दोस्तों, आप लोग इस वीडियो को हल्के में ना लेना और वीडियो को पूरा जरूर देखकर जाना। दोस्तों, गुरुजी कहते हैं कि सुबह उठकर हम लोग जब तक नहा ना लें बिल्कुल तरोताजा महसूस नहीं करते हैं, क्योंकि बिना नहाए नींद और आलस आता रहता है। लेकिन नहाने के बाद शरीर में एकदम से फुर्ती आ जाती है। वहीं शाम को नहाने से शरीर की सारी थकान दूर हो जाती है और अच्छी नींद आती है। मगर दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि नहाने का भी सही और गलत समय हो सकता है? दोस्तों, हिंदू धर्म में स्नान का बड़ा ही महत्व है। देवताओं का अभिषेक करते हैं तो मनोकामनाएं पूरी होती हैं, जबकि अमावस्या, पूर्णिमा, संक्रांति जैसी तिथियों पर पवित्र नदियों में स्नान करने से पुण्य की प्राप्ति होती है, पाप मिटते हैं। ऐसे स्नान महीने में 2 बार या उससे अधिक हो सकते हैं। हिंदू धर्मशास्त्रों में प्रतिदिन स्नान करने के बारे में भी नियम है। जो व्यक्ति उसका पालन करता है वह सेहतमंद रहता है। अब आपके मन में सवाल होगा कि किस समय में नहाना सही है, दोपहर का स्नान करना चाहिए या नहीं, शाम को स्नान करने से क्या होता है, नहाने का सही मुहूर्त क्या हो सकता है। इन सभी सवालों का जवाब इस वीडियो में जानते हैं। लेकिन दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से हाथ जोड़कर एक ही रिक्वेस्ट है कि हमें वीडियो बनाने में बहुत मेहनत और रिसर्च लगती है और आप लोग वीडियो को देख लेते हो लेकिन चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो प्लीज़ कर दो यार, इससे हमें और भी अच्छे अच्छे वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता है। तो चलिए मेरे साथियों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों, कहा जाता है कि स्नान करने से पापों का अंत होता है। जो लोग गंगा स्नान के लिए नहीं जा सकते हैं वह घर पर ही स्नान कर लेते हैं। हिंदू धर्म और शास्त्रों में हर दिन नहाने के भी कुछ नियम बताए गए हैं। नहाने के इन नियमों का पालन करने से इंसान सेहतमंद रहता है। सवाल यह है कि आखिरकार नहाने के लिए कौन का समय सही है और कौन सा गलत। आखिर सुबह नहाने से क्या होता है और दोपहर में नहाने के क्या नुकसान हैं। तो चलिए पहले स्नान करने के, के नियमों को जान लेते हैं।
तो दोस्तों, नंबर एक है, गुरुजी कहते हैं कि सुबह जल्दी स्नान कर लेना चाहिए। बहुत सी महिलाओं की आदत होती है कि वह सुबह साफ सफाई करने के बाद स्नान करती है। ऐसे में वह स्नान करने में लेट भी हो जाती है। दोस्तों, महिलाओं को सुबह स्वच्छ होकर ही रसोई घर में जाना होता है, इसलिए उनके लिए बहुत ज़रूरी है कि वह सुबह जल्दी स्नान करें। इसी के अलावा दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार सुबह आठ बजे से पहले पहले स्नान करना बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी होता है। लेकिन किसी कारणवश अगर आप लेट हो जाएं और आप आठ बजे तक स्नान ना कर पाएं तो दोपहर आठ बजे से पहले पहले आपको ज़रूर स्नान कर लेना चाहिए, तो ही आपको स्नान का शुभ फल मिलता है। क्योंकि दोस्तों, बारह बजे के बाद किया गया स्नान दान स्नान की श्रेणी में आता है। यह स्नान आपको फल नहीं देता, बल्कि इससे आपके ऊपर नकारात्मकता का प्रभाव हावी होता है और यह आपकी और आपके परिवार की बुरी किस्मत का कारण बनता है। तो दोस्तों, आपको यह गलती नहीं करनी चाहिए। सुबह जल्द आपको स्नान कर लेना चाहिए और आठ बजे से पहले पहले ही आपको ज़रूर स्नान करना चाहिए। इसी के साथ दोस्तों, नहाने के पानी में अगर आप यह उपाय करें तो बहुत ही शुभ परिणाम आपको देखने को मिलते हैं। आपको बस करना यह है कि नहाते समय अपने नहाने के पानी में एक चुटकी नमक डालना है और इससे आपके आसपास सकारात्मक ऊर्जा बनी रहती है। अर्थात दोस्तों, इससे दोस्तों होगा यह कि आपके सभी रुके हुए कार्य पूरे होने लगेंगे, वह भी बिना किसी बाधा के। मात्र यह छोटा सा काम आप करके देखिए, इससे आप आपको जीवन में सफलता ही सफलता मिलेगी। अब नंबर दूसरा, आइए दोस्तों अब जान लेते हैं कि स्नान कब और कितने बजे करना चाहिए। पहला स्नान मुनि स्नान। दोस्तों, यह स्नान सुबह सूरज निकलने से पूर्व चार से पाँच बजे के बीच किया जाता है। मुनि स्नान सर्वोत्तम है। इस दौरान स्नान करने वाले जातक के घर में सुख, शांति, समृद्धि, विद्या बल, आरोग्य, चेतना सदैव बनी रहती है। दूसरा स्नान देव स्नान है। यह स्नान सुबह पाँच बजे से छह बजे के बीच किया जाता है। देव स्नान उत्तम है। इस बीच स्नान करने वाले जातक के जीवन में यश, कीर्ति, धन, वैभव, सुख, शांति और संतोष का हमेशा वास रहता है। अब तीसरा स्नान मानव स्नान है। दोस्तों, यह स्नान सुबह छह बजे से आठ बजे के बीच किया जाता है। इस दौरान स्नान करने वालों को काम में सफलता, अच्छा भाग्य, अच्छे कर्मों की सूझता मिलती ही है। साथ ही परिवार में एकता भी बनी रहती है। अब चौथा स्नान राक्षसी स्नान है। दोस्तों, यह स्नान सुबह आठ बजे के बाद किया जाता है, इसलिए किसी भी मानव को आठ बजे के बाद स्नान नहीं करना चाहिए। यह स्नान हिंदू धर्म में निषेध है। इस दौरान स्नान करने वालों के घर में दरिद्रता, हानि, क्लेश, धन हानि और परेशानी प्रदान करता है। और वही हिंदू मान्यता के अनुसार कभी भी निर्वस्त्र होकर नहीं नहाना चाहिए। मान्यता है कि इस नियम की अनदेखी करने वाले व्यक्ति को पितृदोष लगता है। अब दोस्तों, नंबर तीन है गुरुजी कहते हैं कि भोजन बनाने से पहले स्नान जरूर कर लेना चाहिए। शरीर को सबसे ज्यादा एनर्जी भोजन से मिलती है और वास्तु भी यही कहता है। इसके अलावा वास्तु के अनुसार यह अत्यंत आवश्यक है कि आप खाना बनाने से पहले नहा लें, क्योंकि नहाने के बाद जो खाना बनाते हैं वह ज्यादा स्वास्थ्यवर्धक और सकारात्मक ऊर्जा से भरपूर होता है। इससे यही खाना आपके लिए ज्यादा पोषक भरा रहेगा। अब दोस्तों नंबर चार, गुरुजी कहते हैं कि सूर्यास्त के बाद स्नान नहीं करना चाहिए। हिंदू धर्म में सूर्यास्त के बाद नहाना शुभ नहीं माना गया है। मान्यताओं के मुताबिक शाम के वक्त नहाने से मां लक्ष्मी नाराज हो जाती और सूरज डूबने के बाद या रात में नहाने से आप पर नकारात्मक शक्तियां हावी हो सकती हैं। वहीं नहाते समय सही दिशा का ख्याल रखना भी बेहद ज़रूरी माना गया है। अक्सर महिलाओं को देखा गया है कि कहीं भी किसी भी पार्टी या शादी में जाने से पहले सज धज कर जाना पसंद करती है और वैसे भी पार्टी और शादियां या फिर कोई भी कार्यक्रम हमेशा शाम या रात को ही होते हैं। ऐसे में महिलाएं सबसे ज्यादा अपने बालों पर ध्यान देती हैं, जबकि वास्तु के अनुसार सूर्यास्त के बाद स्त्रियों का कंघा करना सही नहीं माना जाता। शाम के समय कंघा करने से देवी लक्ष्मी नाराज हो जाती है। तो आइए दोस्तों, अब जान लेते हैं कि स्नान करते समय पानी में कौन सी चीज मिलाकर स्नान करना चाहिए ताकि आपके शरीर की नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है। तो पहली बात, ज्योतिष शास्त्र में प्रतिदिन सूर्योदय के समय पानी में नारंगी या लाल रंग का फूल मिलाकर स्नान करने के लिए कहा गया है। माना जाता है कि इससे व्यक्ति को उसके प्रयासों में सफलता मिलती है और साथ ही समाज में मान सम्मान भी हासिल होता है। अब दूसरी बात है कि नहाने वाले पानी में एक छूट की लाल चंदन मिलाने के लिए कहा गया है। मान्यता है कि इससे सभी काम पूरे होते हैं और व्यक्ति का मानसिक तनाव दूर होता है। अब तीसरी बात, ज्योतिष की माने तो नहाने वाले पानी में सफेद फूल डालकर स्नान करना चाहिए। इससे कुंडली में चंद्रमा मजबूत होता है और इस दशा में व्यक्ति का मानसिक तनाव दूर होता है, साथ ही पारिवारिक रिश्ते मजबूत होते हैं। अब वही चौथी बात यह है कि पानी में एक छूट की सफेद चंदन मिलाकर नहाने के लिए भी कहा गया है। इस दौरान व्यक्ति का चेहरा उत्तर दिशा में होना चाहिए। दोस्तों, माना जाता कि इससे क्रोध पर नियंत्रण पाने में मदद मिलती है। इसके अलावा पानी में बेल की जर, लाल चंदन या गुड़ मिलाकर नहाने के लिए भी कहा गया है। इसकी मान्यता है कि इससे व्यक्ति का आत्मविश्वास मजबूत होता है और रात में नींद अच्छी आती है और साथ ही आर्थिक स्थिति में भी मजबूती आती है। तो मेरे साथियों, आज की यह वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं और अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी का वास सदा आपके घर में बना रहे तो कमेंट्स में जय लक्ष्मी माता ज़रूर लिखिएगा। हर हर महादेव दोस्तों, धन्यवाद।